नियाय व्यवस्था जो भारतिय नियाय व्यवस्था है जिसमें धर्म आधार है जो वेदों पर आधारित है जो उपनिश्दों पर आधारित है इस्मृतियों पर आधारित है वो नियाय व्यवस्था की बात कर रहा हूं मैं तो हमारी न्याय व्यवस्था, हमारा धर्म कहता है कि शराब पीना पाप है और नहीं पीना चाहिए, गोहत्या करना पाप है और नहीं करनी चाहिए, तो हमारे यह शराब पीना पाप बताया गया, तो धर्म पर आधारित, सत्य पर आधारित, और भारतिय न्याय दर्शन पर आधारित जब तक समाज विवस्था चली इस देश में किसी ने कभी शराब नहीं पी। बहुत सालों से मैं एक शोद के काम में लगा हुआ हूँ कि भारतवासियों ने सबसे पहले शराब कप पी। तो अब तक मुझे जो प्रमाण मिले हैं वो प्रमाण कहते हैं कि 1760 के पहले तक किसी भी भारतवासी ने कभी भी शराब नहीं पी। काम पनी का राज चलता था इस देश में IST INDIA कमपनी का तो कानून बनवाया, कानून से लाइसेंस दिया गया और उस लाइसेंस के आधार पर कलकत्ते में पहली शराब की दुकान खुली 1760 में और उस शराब की दुकान पर आकर भारतवासियों ने शराब पीना शुरू किय रॉबर्ट कलाइट के समय में जब ये शराब की दुकान खुली और जिस अंग्रेज अधिकारी की पहली नियुकती इस दुकान पर हुई उस अंग्रेज अधिकारी को एक बार लंदन की संसद में बुलाया गया था बयान देने के लिए तो वो अंग्रेज अधिकारी जब लंदन गया संसद में बयान देने के लिए तो उससे पूछा गया कि बताओ तुम्हारे शराब का धंदा कैसा चल रहा है तो उसने कि बहुत अच्छा चल रहा है तो अंग्रेज संसदी समीती के सदस्यों ने का ये तुम क्या बोल रहे हो भारत में शराब का धंदा अच्छा चल रहा है उसने का हाँ बहुत अच्छा चल रहा है तुम्हारे पहले कैसा चलता था उसने का मेरी शराब की दुकान खुलने के पहले तो कोई शराब पीता ही न नहीं था, मैं तो पहला आदमी हूँ, जिसने कलकत्ता के लोगों को शराब पीना सिखाया, तो तुम्हारी दुकान पर लोग आते हैं, हाँ आते हैं, भीड की भीड आ रही है, तो तुमने क्या किया? उनको अपनी दुकान पर बुलाने के लिए, आकरशित करने के लिए, तो और उस पर लिख दिया, और उसको बांगला भाशा में लिखा, पहले अंग्रेजी में फिर बांगला में, और उस पर ये लिखा, कि यहां मुफ्त में शराब मिलती है, आईए, पीजिए, आनंद लीजिए, ऐसा करके बोड पर लिख दिया, तो एक आया, उसने चखा, फिर दूसरे दिन वो दो को और लेके आया, फिर तीसरे दिन तीन को लेके आया, तो कहने लगे, अब तो मेरे पास ऐसे ग्राहकों की संख्या हो गई है, कि जिनको पहले मैंने मुफत में शराब चखाई थी, अब वो घर से पैसे चुरा कर लाते हैं, और मेरी शराब पी कर वहा तो दूसरी दुकान खुल गई, फिर तीसरी खुल गई, फिर चौती खुल गई, एक दिन साड़े तीन सो दुकाने हो गई कलकता में, और ये दुकाने बढ़ती नहीं, अंग्रेज इसको बढ़ते रहे, शराब पीने का कानून बना दिया, कानून में ये लिख दिया, कि अगर कोई बालिग हो गया, तो शराब पीने का अधिकारी हो गया, जब तक वो ना बालिग है, तब तक ना पिये, बालिग हो गया, तो पीने लगे, अब हमारे हां अंग्रेजों के जमाने में बहस चली, कि भारत में कोई बालिग है, या ना बालिग है, इसकी उमर क्या मा नहीं जाए तो आपको सुनकर हारानी होगी मैं सब को बताना चाहता हूं कि सालों साल अंग्रेजों ने बालिग होने की उमर 14 साल रखी फिर उसको 16 साल किया फिर आते आते वो 18 साल हो गई माने थोड़े समय तक ये था कि 14 साल के उपर हो जाए तो शराब पी ले तो अंग्रेजों को पूचा गया कि तुमने यह 14 साल कैसे रख दिया तो उनने का हमारे इंगलेन में 14 साल में सब शराब पीने लगते है तो हमने भारत में भी रख दिया आप जानते एंगलेन में 12-14 साल के शराब पीने लगते, तो भारत में भी वही उमर उन्होंने रख दी, फिर थोड़े दिन बहस होकर 16 साल किया, फिर उसको 18 साल कर दिया, अब भारत सरकार को क्या करना चाहिए था, आजादी मिलने के बाद, ये कानून समाप्त कर देना चाहिए था, क्योंकि हमारे धर्म में, ह ये शराब के कानून को और जादा खुला कर दिया, और इतना खुला कर दिया, कि पहले अंग्रेजों के जब शराब का कानून बना था न, तो अंग्रेजों ने उस कानून में एक जगे ये लिखा हुआ था, कि भारत में अगर कहीं मंदिर है, कहीं मस्जित है, तो उसके द दूर दूर पाँच सो मीटर तक शराब की दुकान नहीं होनी चाहिए अंग्रेजों ने कानून में ये लिखा मंदिर है, मस्जित है, गुरद्वारा है, चर्च है, कोई धर्मिस्थान है उससे पाँच सो मीटर दूर तक कोई शराब की दुकान नहीं होनी चाहिए फिर इसी इन काले अंग्रेजों ने आजादी के बाद जो कानून बनाया है अब वो कानून ये है कि मंदिर के सामने शराब की दुकान है मस्जिद के सामने शराब की दुकान है गुर्दवारों के सामने शराब की दुकाने है और खाली शराब की ही दुकाने नहीं है उससे जादा और ग्रनित काम करने के दूसरे अड़े वहाँ खोले हुए जुए के अड़े है वैशिया वरती के अड़े है ये अंग्रेजों का बनाय हुआ कानून है और अंग्रेजों के बाद काले अंग्रेजों का बनाय हुआ कानून परिणाम ये हुआ कि जिन अंग्रेजों ने एक शराब की दुकान खोली थी आज इस देश में काले अंग्रेजों की मदद से लाइसेंस धारी शराब की दुकाने 32,000 हो गई हैं और अगर आप बिना लाइसेंस वाली दुकानों को गिनेंगे तो वो एक लाइसे जादा हैं गाओं गाओं शराब की दुकान खुल रहे हैं अगर आप कल्पना करिए एक लाग शराब की दुकाने हैं तो इसका माने भारत के हर छे गाउं के बीच में एक शराब की दुकान है अब काले अंग्रेजों की तैयारी चल रही है कि हर गाउं में एक शराब की दुकान होनी चाहिए माने हर गाउं में 6 छाग अरती सजार से जादा पूरे भारत में शराब की दुकाने होनी चाहिए सारे देश को शराब में डूबो देना चाहिए और इसकी नीती कई राज्यों में बनकर लागू हो रहे है कई राज्यों ने तो यहां तक तैय कर लिया है कि गाउं गाउं में ही शराब नहीं मिलेगी वैन चलाएंगे शराब बेचने वाली जैसे मरीजों को ले जाने के लिए चिकितसा साहिता वैन होती है न वैसे शराब बेचने के लिए वैन दिल्ली सरकार का फैसला राजस्तान सरकार का फैसला बारत के कई राज्य सरकारें अब वाहंग चलाएंगी, मोवाइल वैंग चलाएंगी, उनमें गाउं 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 जाकर, घरगर जाकर शराब परोसी जाएगी और लोगों को बेची जाएगी, हम कैसे कहें भारत स्वतंत्र हो गया, अंग्रेजों ने भारतवासियों को शर अब में ही डुबोना चाहते हैं, तो कैसे कहें देश स्वतंत्र है, देश स्वाधीन है, देश आजाद है